Hello friends, welcome back to your own YouTube channel doctor Swati Agarwal. तो आज का जो ये वीडियो है, काफ़ी ऐसे लोग हैं, चाहे वो महिलाएँ हों चाहे वो पुरुष हों, मोस्ट कॉमन ये कंप्लेन रहती है कि हमें दिन भर थका थका सा महसूस होता है, बहुत थकावट रहती है, बहुत ज़्यादा कमज़ोरी रहती है शरीर में, हाथ पैर काम नहीं करते हैं, भूख नहीं लगती है और खाते भी हैं तो वो बिल्कुल भी खाने का मन नहीं करता है। तो और आप डॉक्टर के पास जाते हैं, चाहे कोई भी डॉक्टर हो, आ, सबसे फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन जो की जाती है वो है आपकी हीमोग्लोबिन की जांच। तो आखिर ये हीमोग्लोबिन क्या होता है, क्या करता है और इसकी कमी के क्या-क्या कारण होते हैं और हम कुछ घरेलू तरीकों से हम इसे कैसे ही घर पे रह के ठीक कर सकते हैं। तो आइए ये वीडियो शुरू करते हैं। What is haemoglobin? तो हीमोग्लोबिन जो होता है हमारे शरीर का जो ब्लड है, जो मेजर पार्ट जो होता है ब्लड का, वो तीन चार चीज़ों से मिलकर बना होता है, जिनमें RBC, WBC, platelets, plasma common होता है। तो आरबीसी यानी लाल रक्त कणिकाएं, लाल रक्त कणिकाओं का जो मुख्य पार्ट जो होता है वो ये, ये जो होता है हीमोग्लोबिन नाम की प्रोटीन से मिलकर बना होता है। तो लाल रक्त कणिकाओं में जो हीमोग्लोबिन होता है, ये हीमोग्लोबिन दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, हीम प्लस ग्लोबिन प्रोटीन। तो जो इसका हीम वाला पार्ट है, ये जो होता है ये आयरन युक्त होता है और ग्लोबिन प्रोटीन होती है। तो हीमोग्लोबिन में जो होता है आयरन के जो होते हैं चार मॉलिक्यूल्स होते हैं, बाकी ग्लोबिन प्रोटीन के ऐसे दो चेन्स होती हैं, एक अल्फा, दो अल्फा चेन और दो बीटा चेन। तो ये सारे कंपोनेंट मिलके हीमोग्लोबिन बनाते हैं। अगर शरीर में किसी वजह से लाल रक्त कणिकाओं की कमी होती है तो हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की भी कमी हो जाती है। अब आते हैं हीमोग्लोबिन हमारे शरीर में क्या करता है। तो हीमोग्लोबिन जो होता है ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन का मेन काम जो होता है वो शरीर को, शरीर में करता है। ऑक्सीजन जो होता है हमारे शरीर में काम करने के लिए जो एनर्जी, जो चीज़ें मिलती हैं वो सारे उन सभी के लिए ऑक्सीजन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जिसका ट्रांसपोर्टेशन जो होता है हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है। अब अगर ये शरीर में ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन को सारे टिश्यूज ऑर्गन्स में जाना और वहाँ से कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी करना और, और डीऑक्सीजनेटेड जो ब्लड है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, उसको लंग्स के थ्रू एक्सपेल आउट करना जो होता है ये हीमोग्लोबिन का काम होता है। किसी वजह से शरीर में अगर हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है तो शरीर में थकावट, कमजोरी, भूख न लगना, ये सारे लक्षण जो होते हैं वो पता चल जाते हैं। जो डॉक्टर्स जो होते हैं वो पेशेंट को देख के ही कुछ चीज़ों से ये पता लगा सकते हैं कि आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी है या नहीं है। तो इसमें जो मेन होता है आपकी स्किन का कलर और bulbar conjunctiva, palpebral conjunctiva. Bulbar conjunctiva से आप पीलिया का पता लगाते हैं और पाल्पेब्रल कंजंक्टाइवा जो आपकी आईबॉल्स हैं उसको कनेक्ट करता हुआ नीचे की तरफ जो लीड्स होती हैं, ये जो होती है पाल्पेब्रल कंजंक्टाइवा कहलाती हैं। डॉक्टर इनको नीचे की तरफ करके देखते हैं, अगर आपकी स्किन का ये नीचे वाली स्किन जो होती है लिड्स की, ये अगर पूरी वाइट होती है या पेल कलर में होती है तो यानी आप एनीमिक हैं, यानी हीमोग्लोबिन की कमी है। और स्किन का कलर भी बता सकता है, अगर वो पिंक होने के बजाय वाइट है या येलोइश है या पेल है तो यानी आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी है। और इन्वेस्टिगेशन में ये ब्लड के ब्लड से लेके भी हीमोग्लोबिन की जांच की जाती है। अब आइए जानते हैं इसकी नॉर्मल वैल्यू क्या होती है। तो महिलाओं में और पुरुष में हीमोग्लोबिन की नॉर्मल वैल्यू अलग-अलग होती है। पुरुषों में ये खासकर जो होता है 15 से 18 पंद्रह मिलीग्राम पर डीएल होती है। 12 से कम अगर हीमोग्लोबिन होता है, चाहे वो 11.5 है या 11 है, वो महिलाएं भी एनीमिक कंडीशन में ही आती हैं। अगर ये किसी वजह से 8 से कम या 7 से कम अगर पाया जाता है एच बी इन्वेस्टिगेशन में, तो आपको ये घर पे रह के ठीक नहीं किया जा सकता। डॉ तुरंत आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट करें, इंजेक्शंस के थ्रू, टैबलेट्स के थ्रू या अन्य सिरप्स या बहुत सारी ऐसी चीज़ें अवेलेबल हैं जिससे आप अपने हीमोग्लोबिन को इंक्रीज़ कर सकते हैं। अगर ये आपका 11 से ज़्यादा या 10 से ज़्यादा है तो आप घर पे रह के भी आप अपने हीमोग्लोबिन को ठीक कर सकते हैं। हमारी डाइट में ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे ऐसे वेजिटेबल्स होते हैं, बहुत सारे ऐसे फ्रूट्स होते हैं जिन्हें आप लेके आप घर में ही इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। इनमें जो मेन आता है बीटरूट, पोमोग्रेनेट और हरी पत्तेदार सब्जियां जिसमें ब्रोकली, फलियां और पालक, ये सब चीज़ें कॉमन हैं। फ्रूट्स में बनाना, एप्पल, पपाया, इन सब में जो होता है हीमोग्लोबिन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अनाजों में जो है पल्सेस हैं, बीन्स हैं, इनमें अच्छे से पाया जाता है। जो लोग नॉनवेज लेते हैं उनमें भी, उनमें जो है vitamin B twelve, folic acid और हीमोग्लोबिन, ये जो है लौह कंटेंट, आयरन कंटेंट, ये जो होता है बहुत ईजिली अवेलेबल हो जाता है। लेकिन जो लोग वेजिटेरियन हैं उनके लिए भी बहुत सारे ऐसे सोर्सेज हैं जो अच्छे हैं वाकई और जो वर्किंग है यानी वर्क करते हैं। आप अगर मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स और हरी पत्तेदार सब्जियां, पोमोग्रेनेट, बीटरूट, चुकंदर, आप अगर आप इनको अपने सैलेड में यूज़ करते हैं तो आप घर पे ही रह के अपने हीमोग्लोबिन को बढ़ा सकते हैं। तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Till then, bye bye.